हेलो सभी दोस्तों को मेरा नमस्कार, मैं चंपक आप सभी का हमारी आज की वीडियो में स्वागत करता हूं। आज मैं आपको चर्चा करने वाला हूं आपके सामने सोलर आटा चक्की के विषय में। सोलर आटा चक्की जो कि प्रधानमंत्री जी द्वारा जारी की गई योजना है, यह अप्रैल 12 2024 को लागू की गई है। हमारे देश की सरकार देश की महिलाओं के आर्थिक जीवन में सुधार लाने और महिला सशक्तिकरण के लिए हर संभव प्रयास करती हुई देखी जा रही है। वे महिलाएं जो आर्थिक रूप से कमज़ोर हैं और अपने स्वरोजगार की स्थापना करके एक अच्छी आमदनी का निर्माण करना चाहती हैं, उनके लिए भारतीय सरकार के द्वारा सोलर आटा चक्की योजना की शुरुआत की गई है। इस योजना के अंतर्गत महिलाओं के लिए निशुल्क सोलर आटा चक्की प्रदान की जाती है। इस आटा चक्की का प्रयोग करके महिलाएं अपने आसपास के गेहूं को पीसकर एक अच्छी आमदनी का निर्माण आसानी से कर सकती हैं। जैसे कि आपको इसके नाम से ही पता चल रहा होगा कि यह एक सोलर चक्की होने वाली है, इसीलिए इस आटा चक्की का प्रयोग करने वाली महिलाओं के लिए बिजली का बिल देने की भी चिंता नहीं होगी, क्योंकि सूरज की रोशनी से सोलर सेल ऊर्जा का निर्माण करके आटा चक्की को चलाने का कार्य किया जाएगा। अब बात करते हैं FREE SOLAR Atta Chakki Yojna का मुख्य उद्देश्य के विषय में। हमारे देश में चलने वाली अधिकतर आटा चक्कियों का संचालन ईंधन जलाकर मिलने वाली बिजली से ही होता है। बढ़ती हुई बिजली की मांग के कारण कभी-कभी ऐसा भी समस्या उत्पन्न हो जाती है कि बिजली ना होने के कारण आटा चक्कियों के संचालन में विलंबता का सामना करना पड़ता है। इसलिए सरकार ऐसा प्रयास कर रही है कि देश में जल्द से जल्द सोलर चक्कियों की स्थापना करके ईंधन से मिलने वाली बिजली पर चक्कियों की निर्भरता को कम किया जा सके। इसके साथ-साथ इस योजना का मुख्य उद्देश्य देश की महिलाओं को महिला सशक्तिकरण अभियान के तहत आत्मनिर्भर बनाना भी है। सोलर आटा चक्की योजना के लाभ एवं विशेषताएं। इस योजना का लाभ देश के सभी राज्यों की महिलाओं को मिल सकता है। इस योजना के अंतर्गत प्रदान की जाने वाली सोलर आटा चक्की पर सरकार के द्वारा शत प्रतिशत सब्सिडी प्रदान की जाती है। यह योजना का लाभ गांव की महिलाओं को तो प्राप्त हो ही सकता है, इसके साथ-साथ शहर की महिलाओं को भी इस योजना का लाभ प्राप्त हो सकता है। FREE SOLAR Atta Chakki Yojna के लिए आवश्यक पात्रताएं।
इस योजना का लाभ उठाने के लिए महिलाओं का भारत का निवासी होना ज़रूरी है। वे महिला जिनके घर में आटा चक्की का संचालन किया जा रहा है, वह इस योजना का लाभ नहीं उठा सकती हैं। वे महिलाएं जो भारत के किसी भी सरकारी विभाग में सरकारी कर्मचारियों के तौर पर कार्यरत हैं, वे इस योजना का लाभ नहीं उठा सकते हैं। सोलर आटा चक्की योजना के लिए आवश्यक दस्तावेज आधार कार्ड, पैन कार्ड, आय प्रमाण पत्र, मूल निवास प्रमाण पत्र, बैंक खाता पासवर्ड, दो रंगीन फोटो और पूरी जानकारी। सोलर आटा चक्की योजना की आवेदन प्रक्रिया। इस योजना का लाभ लेने के लिए सर्वप्रथम आपको इसकी आधिकारिक website H T T P S slash slash F C S dot U P dot G O V dot I N slash पर जाना होगा। यह वेबसाइट आपको हमारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अब वेबसाइट के होम पेज पर अपने राज्य का चुनाव करके सोलर आटा चक्की योजना के विकल्प पर क्लिक करना होगा। अब पंजीकरण फॉर्म के विकल्प पर क्लिक करके पंजीकरण फॉर्म को डाउनलोड करके इसका प्रिंट आउट निकलवाना होगा। इस आवेदन फॉर्म में मांगी सभी आवश्यक जानकारियों को दर्ज करके आवश्यक दस्तावेजों को इस आवेदन फॉर्म के साथ अटैच करना होगा। आवेदन पत्र और इससे जुड़े हुए आवश्यक दस्तावेजों को अपने नज़दीकी खाद्य विभाग कार्यालय में जमा करना होगा। दोस्तों, आप सोच रहे होंगे क्या इस योजना का लाभ महिला और पुरुष दोनों ले सकते हैं? तो जी नहीं, इस योजना का लाभ सिर्फ महिला ही प्राप्त कर सकती हैं। आपको हमारी आज की वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके आपके सुझाव, सवाल, विचार ज़रूर बताएं। हमारा Helpline नंबर है शून्य एक एक चार चार सात छः दो चार आठ आठ और हमारी Official वेबसाइट है msmepci.in। आपको हमारा नंबर, Official वेबसाइट और सोलर आटा चक्की योजना प्राप्त करने के लिए आधिकारिक वेबसाइट डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जुड़े रहिए हमारे YouTube channel MSME promotion council India से। मिलते हैं आप सभी से हमारी अगली वीडियो में।